हेलो एवरीवन, आज के वीडियो में हम कॉम्बिनेशनल सर्किट देखने वाले हैं two bit by two bit binary multiplier. मतलब टू बिट्स का नंबर रहेगा और उसका मल्टीप्लिकेशन भी टू बिट के नंबर से ही रहेगा और जो उसका आंसर आएगा उसके लिए हम कॉम्बिनेशनल सर्किट देखने वाले हैं। ठीक है, तो, तो पहले हम देख लेते हैं कि मान लो आपके दो बाइनरी नंबर हैं ए और बी, ये दो बाइनरी नंबर हैं और ये सिंगल बिट नंबर है। यहाँ पर हम टू बिट का देखने वाले नंबर का मल्टीप्लिकेशन, लेकिन अगर ये मान लो सिंगल बिट है, मतलब ये दोनों नंबर कैसे हैं, ये भी सिंगल बिट नंबर है। ठीक है, तो अब ए और बी के ऑप्शन क्या हो सकते हैं, अगर सिंगल बिट नंबर हो तो या तो दोनों नंबर ज़ीरो हो सकते हैं, या एक ज़ीरो एक वन, वन ज़ीरो या वन वन, है ना। तो अगर हम इन दोनों का मल्टीप्लाई करें तो हमारा आंसर, जो मल्टीप्लिकेशन का आंसर आएगा ए इंटू बी करते हैं तो ज़ीरो इंटू ज़ीरो करते हैं तो क्या आएगा, zero, zero into one zero, one into zero zero और वन इंटू वन वन। मतलब अगर सिंगल बिट का मल्टीप्लिकेशन हम करते हैं तो हमको यहाँ पर एंड गेट की रिक्वायरमेंट होगी, क्योंकि एंड गेट से आपको मल्टीप्लिकेशन सिंगल बिट का हो जाता है। इसलिए अगर हम एंड गेट का यूज़ कर लें तो हम सिंगल बिट के अगर नंबर हो दो तो उनका मल्टीप्लिकेशन कर सकते हैं। उसका कॉम्बिनेशनल सर्किट कोई बहुत डिफिकल्ट नहीं होगा, सिंपल एक एंड गेट लगेगा। मतलब आपने दो आपके नंबर दे दिए ए और बी और एंड गेट लगा दिया तो यहाँ पर आपको वाई जो है वो मल्टीप्लिकेशन मिल जाएगा। यहाँ पर शर्त यह है कि आपके जो नंबर होंगे वो सिंगल बिट नंबर होने चाहिए, लेकिन हमारे टू बिट नंबर हैं। अब अब अगर मान लो कि हमारा गिवन केस में हमारे दो नंबर ऐसे हों, ए जो आपका हो वो हो समझो वन वन और बी जो आपका हो वो हो वन ज़ीरो, इन दोनों का मल्टीप्लिकेशन आपको करना है। अब अगर आप मल्टीप्लाई करते हैं, इन दोनों का मल्टीप्लिकेशन करते हैं, तो मल्टीप्लिकेशन का रूल कैसे है कि पहले ज़ीरो का मल्टीप्लिकेशन वन में, फिर ज़ीरो का मल्टीप्लिकेशन अगेन वन में करेंगे, उसके बाद वन का मल्टीप्लिकेशन वन में करेंगे और फिर वन का मल्टीप्लिकेशन फिर से वन में करेंगे, है ना। तो यहाँ पर क्या होगा, ज़ीरो का मल्टीप्लिकेशन वन में पहला करने पर क्या आने वाला है, ज़ीरो इंटू वन मतलब कितना आया, zero into one zero, one into zero zero. यहाँ पे हम क्रॉस कर देते हैं, one into one one, one into one one, और उसके बाद हम क्या करते हैं कि हम इनको ऐड करते हैं, है ना। तो ज़ीरो को में तो कुछ भी ऐड नहीं होता तो ये तो वैसे ही आ जाएगा, और ज़ीरो प्लस वन मतलब वन, और यहाँ पर कोई कैरी नहीं गया है तो ये अकेला वन है तो वन, मतलब इसका आंसर इस तरह से आया। ठीक है, तो ये आपका टू बिट मल्टीप्लिकेशन था ऑन द पेपर हुआ ये, इसको हमारा, इसके लिए हमको सर्किट बनाना है। तो अब सर्किट बनाने के लिए अगर मान लो कि हम ए और बी आपके जो दो नंबर हैं जिनको हम लिखेंगे ए ज़ीरो ए वन, क्योंकि ये टू बिट नंबर है। और जो बी नंबर है उसके लिए लिखा B zero and B one. तो अब हम जब मल्टीप्लिकेशन करते हैं तब अभी यहाँ पर हमने ऊपर क्या किया, ज़ीरो में वन का किया मल्टीप्लाई, फिर ज़ीरो में वन का किया, उसके बाद वन में वन का किया, वन में वन का किया। तो अब यहाँ पर हम लिखेंगे तो पहले मतलब बी ज़ीरो का मल्टीप्लाई ए ज़ीरो से, बी ज़ीरो का मल्टीप्लाई ए वन से, तो हो जाएगा बी ज़ीरो ए ज़ीरो और इधर आ जाएगा B zero A one, right. उसके बाद यहाँ पर क्रॉस हो जाएगा और फिर बी वन का मल्टीप्लाई ए ज़ीरो से तो बी वन ए ज़ीरो, और फिर बी वन का मल्टीप्लाई ए वन से तो बी वन ए वन, और उसके बाद हम इनको ऐड करेंगे, मतलब बी ज़ीरो ए ज़ीरो तो एज इट इज़ आ जाएगा, इसमें कुछ भी ऐड नहीं होता है। और B zero A one plus B zero A one करने पर आपको एक डिजिट मिलेगा, बी वन ए ज़ीरो करने पर आपको एक डिजिट मिलेगा, उन दोनों को आपको ऐड करना है। उन दोनों को ऐड करने पर जो भी आंसर आएगा वो यहाँ पर आएगा, ठीक है। तो वो यहाँ पर आएगा, यहाँ पर आपका आएगा B zero A one plus B one A zero, और इसके बाद कुछ अगर कैरी जनरेट हुई तो वो कैरी यहाँ पर जाएगी। इनको ऐड करने पर अगर कैरी जनरेट होती है तो वो नेक्स्ट बिट में जाएगी, और वो कैरी यहाँ से अगर वो कैरी यहाँ पर जाती है कोई कैरी, वो carry plus B one A one, तो यहाँ पर आ जाएगा carry plus B one A one, ये आपकी थर्ड बिट आ जाएगी, ठीक है। तो इस तरीके से आपको टू बिट्स का मल्टीप्लिकेशन करना है। मतलब यहाँ पर आपको क्या करना है कि यहाँ पर आप देखिए बी ज़ीरो ए ज़ीरो करने के लिए आपको यहाँ पर एक एंड गेट लगेगा, बी वन ए वन के लिए दूसरा एंड गेट लगेगा, बी वन ए ज़ीरो के लिए थर्ड एंड गेट लगेगा और ए वन बी वन के लिए फोर्थ एंड गेट लगेगा। मतलब आपको यहाँ पर कॉम्बिनेशनल सर्किट बनाने के लिए फोर एंड गेट्स की ज़रूरत पड़ेगी, ठीक है। तो ये फोर एंड गेट आपको मिल गए। उसके बाद आपको क्या करना है कि आपको हाफ एडर की ज़रूरत पड़ेगी। अब हाफ एडर की ज़रूरत क्यों पड़ेगी, क्योंकि हाफ एडर आपको पता है कि हाफ एडर में आप टू बिट्स ऐड कर पाते हैं। हाफ एडर में आप कितनी बिट्स ऐड कर पाते हैं, you can add two bits, है ना। तो अभी यहाँ पर आप देखिए आपको टू बिट्स ही ऐड करना है। देखो जो ए वन बी ज़ीरो से आएगी और ए ज़ीरो बी वन से आएगी, मतलब जैसे यहाँ पर देखिए ज़ीरो प्लस वन किया, यहाँ पर आपने ये दो बिट ऐड की, दो बिट ऐड करने पर यहाँ पर वन आया, यहाँ पर कोई कैरी जनरेट नहीं हुई। लेकिन अगर मान लो यहाँ पर कोई कैरी जनरेट होती तो वो नेक्स्ट प्लेस पर जाती और यहाँ पर भी आपको एक अगेन हाफ एडर की ज़रूरत पड़ती। तो आपको यहाँ पर इन दोनों को ऐड करने के लिए एक हाफ एडर की ज़रूरत पड़ेगी। और उसके बाद अगर यहाँ की कैरी नेक्स्ट प्लेस पर गई और ये carry B one A one में ऐड होगी, और इसके बाद जो आ, यहाँ इन दोनों को ऐड करने के लिए भी आपको एक हाफ एडर की ज़रूरत पड़ेगी, और उस हाफ एडर का जो सम आएगा वो यहाँ पर आ जाएगा, ये सम आएगा उस हाफ एडर का। और कैरी अगर आएगा, अगर यहाँ पर कैरी जनरेट होता है तो वो आपकी नेक्स्ट बिट आ जाएगी। मतलब अगर आपका आंसर फोर बिट्स में आने वाला हो तो, ठीक है, बात समझ में आई।
तो यहाँ पर हमको एंड गेट्स लगेंगे और दो हाफ एडर लगेंगे। तो अब यहाँ पर ये वाली जो बिट आती है इसको मैं रिप्रेजेंट कर रही हूँ सी ज़ीरो, ये इन दोनों के एडिशन से जो आएगी वो सी वन, उसका हाफ एडर का जो सम आएगा वो सी वन होगा। और अगर कैरी होगी तो वो नेक्स्ट प्लेस पर जाएगी। इस कैरी को बी वन ए वन में ऐड करने पर जो सम आएगा वो सी टू होगा, और अगर कैरी होगी तो वो सी थ्री होगी, वो नेक्स्ट प्लेस पर आएगी यहाँ पर सी थ्री। ये अगर यहाँ पर कैरी होगी तो वो नेक्स्ट प्लेस पर शिफ्ट हो जाएगी। तो इस तरीके से ये आपका फोर बिट आंसर आएगा। लेकिन यहाँ पर जो आपने मल्टीप्लिकेशन की है अभी एक एग्जांपल लेकर, यहाँ पर आपका आंसर थ्री बिट आया है, है ना, क्योंकि आपके नंबर ही ऐसे थे, थ्री इंटू टू है, थ्री इंटू टू है तो आपका ये डेसिमल नंबर थ्री है और टू है तो इसका सिक्स मतलब ये थ्री बिट ही आ रहा है, है ना। एक और एग्जाम्पल हम देख लेते हैं कि अगर मान लो कि आपका ए हो और बी आपका हो, बी भी आपका हो वन वन, तो यहाँ पर हम मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या होगा, one into one one, one into one one, cross किया, अगेन इस वन का multiplication one into one one, one into one one. अब यहाँ पर आप देखिए इसको ये वन तो ऐसा कैसा आ जाएगा, वन प्लस वन मतलब ज़ीरो और वन कैरी हो गया। यहाँ पर वन प्लस वन किया मतलब आपको यहाँ पर दो बिट ऐड करनी है तो आपको एक हाफ एडर लगेगा। तो एक हाफ एडर का यहाँ पर ज़ीरो सम आया और वन कैरी जो कि आपकी जो कैरी थी वो यहाँ पर चली गई, है ना। तो ये आपकी कैरी यहाँ पर से आई है प्रीवियस एडिशन से। ये वन प्लस ये वन करने पर अगेन आपका ज़ीरो सम आया और वन आपकी कैरी आई, तो आपका आंसर क्या आया वन ज़ीरो ज़ीरो वन, मतलब फोर बिट आंसर आया, है ना। जो यहाँ पर एग्जाम्पल बताया है इसमें फोर बिट आंसर आया है C zero, C one, C two and C three. तो ये हाफ एडर की जो कैरी आएगी वो आ जाएगी। तो यहाँ पर आपको दो हाफ एडर लगेंगे यहाँ पर और बाकी एंड गेट्स लगेंगे। तो आप देखिए कि ये बी ज़ीरो इनपुट है और ये बी ज़ीरो इनपुट यहाँ पर कनेक्ट हुआ है इन दो एंड गेट से, और इस एंड गेट का दूसरा इनपुट है ए ज़ीरो और इस एंड गेट का दूसरा इनपुट है ए वन। तो इन दोनों एंड गेट के पहले वाले एंड गेट का आउटपुट क्या होगा, यहाँ पर आपको आउटपुट मिलेगा ए ज़ीरो बी ज़ीरो, है ना, जो कि आपको सीधा ए ज़ीरो बी ज़ीरो जो आ रहा है वो आपको सीधा सी ज़ीरो मतलब आपको सीधा मिल रहा है, इसमें कुछ भी ऐड नहीं करना है। तो ये तो सीधा आपका नीचे चला जाएगा, यहाँ पर आपको ये सी ज़ीरो दे देगा, ठीक है। उसके बाद अब आप देखिए कि आपका जो ये दो इनपुट आ रहे हैं बी ज़ीरो ए वन और बी वन ए ज़ीरो, ये दो एंड गेट से आएंगे। तो ये पहले वाला देखिए बी ज़ीरो, ये बी ज़ीरो यहीं से लिया है बी ज़ीरो वाली लाइन से, और ए वन, तो इसका आउटपुट होगा B zero A one, AND gate है इसलिए। और यहाँ पर ये देखिए बी वन आ रहा है, बी वन और ए ज़ीरो, तो इसका आउटपुट होगा बी वन ए ज़ीरो। तो ये दो जो इनपुट आ रहे हैं ये है बी वन ए ज़ीरो और बी ज़ीरो ए वन, तो B one A zero, B one A zero और बी ज़ीरो ए वन।
बी वन ए ज़ीरो और बी ज़ीरो ए वन, ये दोनों ऐड करना है, इन दोनों को ऐड करना है। अब ये टू बिट्स है तो आपको एक हाफ एडर की ज़रूरत पड़ेगी। तो यहाँ पर आप एक हाफ एडर लगाएंगे। अब हाफ एडर का जो सम होगा वो सम आपको देगा यहाँ पर सी वन, इस हाफ एडर का सम आपको देगा सी वन, और इस हाफ एडर की जो कैरी जनरेट होगी वो नेक्स्ट प्लेस पर जाएगी। ये जो ऐड होने पर यहाँ पर सम आ गया, और अगर कैरी जनरेट हुई है तो वो बी वन ए वन में ऐड होगी। तो बी वन ए वन में ऐड होने के लिए यहाँ पर देखिए ये अगली प्लेस में चला जाएगा, मतलब यहाँ पर फिर से एक हाफ एडर लगेगा जिसके दो इनपुट होंगे, एक तो प्रीवियस हाफ एडर से आने वाली कैरी और एक होगा ये बी वन आ रहा है और यहाँ पर हमने दिया है ए वन, ये ना ए वन है, ध्यान रखना ये ए वन इनपुट है। तो यहाँ पर इसका, इस एंड गेट का आउटपुट होगा बी वन ए वन। तो आप यहाँ पर जो दूसरा हाफ एडर लेंगे, ये आपका हाफ एडर वन है और ये आपका हाफ एडर टू है। तो यहाँ से जो कैरी आई है ये कैरी अगेन यहाँ पर ऐड होगी, तो एक ये इनपुट हो गया और एक ये इनपुट हो गया, तो ये carry plus B one A one. अगर कैरी नहीं होगी तो कैरी की वैल्यू ज़ीरो हो जाएगी, है ना। तो यहाँ पर ये B one A one plus यहाँ से अगर कुछ कैरी आती है तो वो, उसके बाद इन दोनों को ऐड करने पर यहाँ पर जो सम आएगा वो आपका दे देगा यहाँ पर सी टू की वैल्यू, सी टू की वैल्यू देगा। और यहाँ पर जो कैरी आएगी, अगर कैरी जनरेट होती है तो वो सी थ्री की वैल्यू देगा। तो इस तरीके से आपने दो हाफ एडर और फोर एंड गेट यूज़ कर कर यहाँ पर कॉम्बिनेशनल सर्किट बनाया है टू बीट नंबर का टू बीट नंबर से मल्टीप्लिकेशन का, ठीक है। और इसका परफेक्ट एग्जांपल जो मैंने आपको दिया है वो यहाँ पर अभी ये वाला दिया है, देखिए इससे, इससे क्या होता है, ये भी टू बिट से टू बिट का ही मल्टीप्लिकेशन है, लेकिन यहाँ पर आपका आंसर थ्री बिट्स में आ रहा है। मतलब यहाँ पर आपको दूसरा हाफ एडर में जो कैरी जाएगा वो ज़ीरो जाने वाला है, लेकिन यहाँ पर वो कैसे कि यहाँ पर आप वन प्लस वन करते हैं तो ज़ीरो आता है और वन कैरी आता है जो आपका यहाँ पर चला गया। तो यह कैरी जब इस वन में ऐड होगा, ये वन प्लस वन होगा तब ज़ीरो और नेक्स्ट प्लेस पे फिर क्या आपकी कैरी आती है। तो इस तरह से ये फोर बिट का आपका आंसर आता है, है ना। तो इस तरीके से आपने यहाँ पर ये कॉम्बिनेशनल सर्किट देखा, two bit two two bit binary multiplier का। Thank you for watching the video. If you are liking our videos then please like, subscribe and share our channel. और आपको अगर कोई क्वेश्चन सॉल्व करना, करवाना हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट भी कर सकते हैं।